सो हेलो फ्रेंड, नमस्कार, आप सब कैसे हैं? I hope अच्छे से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, साथ में चार्ट रीडिंग जरूर कर रहे होंगे। जैसा कि आज संडे है, आप लोग कुछ न कुछ इस मार्केट के अंदर सीखने की ज़रूर कोशिश कर रहे होंगे। ये नंबर्स आपको बहुत छोटे से दिख रहे होंगे, बट यहाँ पर मैं कुछ चीज़ आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ, प्लीज़ ध्यान रखें। मैं अपने लैंग्वेज में बताना चाहता हूँ, बाकी यहाँ पर सब जानते हैं, सबको ये एप्लीकेशन यूज करना आता है, सारा चीज़ सब मुझे पता है, सबको आता है। बट मैं कुछ चीज़ें अपने लैंग्वेज में यहाँ पर समझाने की कोशिश करूँगा कि अगर यहाँ पर कोई ना समझ पाए कि इसका मतलब क्या है, तो वो मेरे बताने के माध्यम से अगर समझ जाए तो बहुत अच्छी चीज़ है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि कोई भी एक ऑप्शन का प्राइस, चूँकि अब मुझे पता है कि यहाँ पर सब लोग, मैक्सिमम लोग यहाँ पर ऑप्शन में ट्रेड करना चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि उनका सबसे फेवरेट यहाँ पर बन चुका है ऑप्शन ट्रेडिंग। ठीक है, बहुत अच्छी बात है, आप ट्रेड करिए, कोई दिक्कत नहीं है ऑप्शन में, और ऑप्शन एक अच्छी चीज़ है ट्रेड करने के लिए। लेकिन जब तक आप इस ऑप्शन की गहराई को नहीं समझेंगे तब तक इसका कोई मतलब नहीं निकलता। आप चार्ट सीख लीजिए, सब कुछ सीख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ आप सीख पाएंगे, बट एटलीस्ट आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि ऑप्शन क्या है और ऑप्शन का जो प्राइस होता है वो किस तरह से कैलकुलेशन होता है। और कैलकुलेशन के साथ साथ आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि एक अगर मान लीजिए कि एटीएम है, ठीक है, अगर एटीएम है तो ओटीएम है या आईटीएम है, तो उसके ऑप्शन का जो प्राइस होता है उसमें कितना आपका Intrinsic Value होता है और कितना Time Value होता है, ये आपको पता होना चाहिए। भाई सबसे ज़्यादा दिक्कत कहाँ पर आ रही है? एक बिगिनर को सबसे बड़ी दिक्कत यही आ रही है कि वो जब भी कोई ऑप्शन को बाई करता है, ठीक है, अगर वो कोई ऑप्शन को बाई कर रहा है तो वहाँ पर क्या आता है, उसके सामने सबसे बड़ा एक इशू आता है, वो थीटा डीके वाला हिसाब किताब। ठीक है, थीटा डीके जिसको हम time decay के नाम से जानते हैं। तो अगर ये मैटर हमको जिस दिन समझ में आ गया कि भाई हमारा थीटा डीके कितना होता है इस ऑप्शन के प्राइस में, हमारा Intrinsic Value कितनी होती है किसी एक ऑप्शन के प्राइस में, किसी एक पार्टिकुलर प्राइस में Intrinsic Value कितनी होती है, अगर वो चीज़ हमको पता लग गया तो हम कम से कम जब भी अपना ऑप्शन बाई करेंगे तो हमको ये तो ज़रूर पता लगेगा कि अगर मार्केट इतना ऊपर जाएगी तो हमारे इस ऑप्शन का प्राइस इतना बढ़ेगा। मतलब अगर आपने सौ रुपये वाला ऑप्शन कोई आपने बाई किया है तो आपको ये ज़रूर पता लगेगा कि भाई सौ रुपये के ऑप्शन में आपकी कितनी ज़्यादा आपकी आईवी है। आईवी का मतलब समझिएगा, आईवी, आईवी का मतलब आपका Intrinsic Value, ठीक है, Intrinsic Value का है आप हिंदी अर्थ समझिए, सीधे से मैं आपको बहुत सरल शब्दों में सम-, शब्दों में समझाना चाहता हूँ। एक ऑप्शन का जो प्राइस है, जैसे कि मान लीजिए आपका निप-, निफ्टी का यहाँ पर एटीएम है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, मान लीजिए ये आपका निफ्टी एटीएम है, ठीक है, इस एटीएम का जो प्राइस है अभी यहाँ पर मान लीजिए कि वन थर्टी फाइव रुपये चल रहा है, समझ रहे हैं। एटीएम का प्राइस मान लीजिए कि काल के तरफ का प्राइस या पुट के तरफ का प्राइस, जो भी आप यहाँ पर समझें, मान लीजिए कि twenty four thousand one hundred five zero आपकी निफ्टी चल रही है। यहाँ पर निफ्टी कितनी चल रही है, twenty four thousand one hundred five zero आपकी यहाँ पर निफ्टी चल रही है, ओके। और उसके जो ऑप्शन का प्राइस है, उस ऑप्शन का प्राइस कितना चल रहा है, एक सौ पैंतीस रुपये पचास पैसे, मतलब वन थर्टी फाइव रुपये एंड फाइव जीरो पैसे।
तो इस ऑप्शन के प्राइज में, इस ऑप्शन के प्राइज में कितनी आपकी Intrinsic Value है और कितना आपका यहाँ पर Time value है। समझिएगा, सीधी सी बात है। Time value को आप थीटा से भी कंसीडर कर सकते हैं, सिंपल समझिएगा। थीटा जिसको आप नाम जानते हैं, जिसको आप बहुत सुने होंगे, थीटा थीटा थीटा। यहाँ पर सबसे ज़रूरी बात आपको ये समझना है कि इस प्राइज में, वापस बता रहा हूँ, आपका चाहे कोई भी ऑप्शन का प्राइज ले लीजिए, चाहे आप एटीएम ले लीजिए, चाहे आप ओटीएम ले लीजिए, चाहे आप आईटीएम ले लीजिए, जो मर्जी ले लीजिए, कोई भी ऑप्शन के एक प्राइज आप ले लीजिए, वो दोनों ऑप्शन के प्राइज आपके दो चीज़ का मेन महत्व है, दो ही चीज़ ज़्यादा यहाँ पर मिलकर के बनते हैं। और वो क्या क्या बनते हैं, आपकी आईवी, ध्यान रखिएगा आज के बाद, आईवी एक Intrinsic Value, टीवी मतलब आपकी time value, IV intrinsic value, TV time value, IV intrinsic value, TV time value. IV को आप ऐसा भी बोल सकते हैं, बोला ये एक मैन है, मक्खन है, चाहे जो आप समझे। टीवी आप ये समझ सकते हैं कि ये छाछ है, ओके, या आप जो भी समझे हवा है, ठीक है। जैसे आप एक, आप एक समझ सकते हैं, जैसे आप एक चिप्स की जो पैकेट खरीदते हैं ना, चिप्स का जो एक पैकेट खरीदते हैं, उसमें क्या होता है, आपका चिप्स थोड़ा थोड़ा होता है उस पैकेट के अंदर, आप ना आपका चिप्स थोड़ा होता है, होता है ना, बाकी आपकी क्या होती है, हवा आपकी भरी रहती है ना, एक पैकेट के अंदर हवा भरी रहती है। तो इसी तरह से आप ये समझ सकते हैं कि आपका जो चिप्स है वो आपका आईवी है और जो आपका मतलब Time value आपकी हवा है। तो अगर कोई भी ऑप्शन का प्राइस होता है उसमें दो तरह का होता है, एक आपका चिप्स, एक आपका हवा। एक पन्नी के अंदर बंद होता है ना, वहाँ पर आपको पन्नी बड़ी फूली रहती है, लेकिन अगर उसको आप थोड़ा सा फोड़ दो तो क्या होगा, उससे हवा फुर्र से निकल जाएगी, बाकी उसके अंदर क्या बचेगा, चिप्स। फिर हम लोग बोलते हैं, बोला यार लूट लिया, देखो इसमें चार तो है ही है और बाकी तो हवा भरा था। हाँ, ये चीज़ होती है ना, कभी भी जब आप रेलवे स्टेशन में जाते हैं, वहाँ पर जब आप बाई उसको ख़रीदते हैं तो वहाँ हम क्या देखते हैं, जब उसको थोड़ा सा खोलते हैं उसमें चार को तो रहते हैं, क्या रहते हैं, चार दो चार आलू के चिप्स रहेंगे, बाकी सब हवा भरी रहती है। तो क्या हम बोलते हैं, बोला पूरा का पूरा तो हवा भरा है। तो यहाँ पर क्या है, देखिए यहाँ पर आपको यही चीज़ मैं समझा रहा हूँ कि जो आपका एटीएम है, एटीएम है, जो आपका यहाँ पर एटीएम है, मान लीजिए कि एटीएम आपका चल रहा है twenty four thousand one hundred five zero, यहाँ से लेकर के, यहाँ से लेकर के जितना भी आपका ओटीएम का प्राइस होता है वो टोटल का टोटल क्या होता है, आपका हवा। समझिएगा, वो टोटल का टोटल क्या होता है, आपका हवा होता है, मतलब हवा, ओके, फूला हुआ है, बस फूला हुआ है, वो किसी भी समय टाटा फिस हो जाएगा। अब यहाँ से जो आपका एटीएम से लेकर के आपका धीरे धीरे जो आईटीएम की तरफ आपके प्राइस चलते हैं ऊपर की तरफ, ठीक है, एटीएम से लेकर के आईटीएम की तरफ, मतलब इन द मनी की तरफ जो प्राइस आपके चलते हैं, उनमें दो चीज़ होती है। क्या क्या होती है आपकी, उसमें आईवी भी होती है जिसको हम चिप्स के नाम से जानते हैं, प्लस उसके साथ साथ हवा भी होती है, ठीक है, हवा भी होती है जिसको हम पैकेट में हवा के नाम से जानते हैं। ये दोनों चीज़ क्लियर हुई। क्या क्या मैंने बताया, एटीएम, ध्यान रखिएगा, एटीएम मतलब at the money, at the money से लेकर के जितना भी नीचे का प्राइस है जिसको हम ओटीएम के नाम से जानते हैं, उसमें टोटल का टोटल क्या होता है, हवा होता है, सिर्फ और सिर्फ हवा होता है, उसमें कोई भी आपका चिप्स नहीं होता।
लेकिन यहीं पर अगर आप आईटीएम की तरफ धीरे धीरे बढ़ते हैं तो जैसे जैसे आप आईटीएम की तरफ बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे वहाँ पर आपका क्या होगा, चिप्स की जो क्वांटिटी है वो बढ़ती जाएगी और हवा की क्वांटिटी आपकी घटती जाएगी। मतलब समझ रहे हैं भाई, वहाँ पर चिप्स आपका ज़्यादा मिलता जाएगा और आपका हवा वहाँ पर कम होता जाएगा। और एक टाइम एक ऐसा आएगा आईटीएम में कि आपको वहाँ पर सिर्फ चिप्स ही चिप्स होगा, आपका हवा बिल्कुल होगा ही नहीं। मतलब ऐसा भी सिस्टम एक डीप, जिसको हम डीप इन द मनी बोलते हैं, ऐसा भी सिस्टम वहाँ पर आता है जहाँ पर आपका सिर्फ Intrinsic Value होती है, वहाँ पर आपकी Time Value बिल्कुल जीरो होती है। वहाँ का जहाँ का आपका Intrinsic Value बिल्कुल पूरा हंड्रेड परसेंट होती है, Time Value वहाँ का जीरो होता है, उसका हम डेल्टा किस नाम से जानते हैं, वहाँ पर डेल्टा आपका वन होता है, ध्यान में रखना। वहाँ पर आपका डेल्टा कितना होता है, वन होता है, वन मतलब एक होता है, ठीक है। चलिए यहाँ तक आपको क्लियर हुआ। मतलब जितना आप नीचे जाते जाएंगे, जितना आप आईटीएम नीचे जाते जाएंगे, वहाँ पर आपके ज़्यादा से ज़्यादा चिप्स आपको मिलेगा और हवा आपको वहाँ पर नहीं मिलेगी। लेकिन अगर एटीएम से लेकर के अगर सबसे ज़्यादा आपका हवा किस में होता है, आपका एटीएम के अंदर सबसे ज़्यादा हवा होता है, ये आपको पता होना चाहिए। क्या होता है, हवा सबसे ज़्यादा किस में होता है, एटीएम के अंदर होता है। था आपके सामने एटीएम की बात कर रहा था, तो एटीएम में ये, ये जो आपकी प्राइस है ना एटीएम की, भाई यहाँ पर टोटल एटीएम का आपका प्राइस दिख रहा है, इसमें क्या है, इसमें टोटल हवा है, इसमें टोटल हवा। आप बताइए Intrinsic Value है क्या कुछ, ये बताइए चिप्स है क्या, चिप्स कोई है क्या, जीरो जीरो है आपका चिप्स है, यहाँ पर कोई चिप्स नहीं। यहाँ पर टोटल क्या है आप बताइए, यहाँ पर टोटल आपका हवा है, यहाँ पर टोटल का है, हवा है बड़े भाई। एटीएम में टोटल हवा होती है, ध्यान में रखना। इसीलिए अगर आप ऑप्शन सेलर हैं और ऑप्शन सेलर क्या है, अगर एटीएम की कॉल और पुट दोनों यहाँ पर सेल कर देता है तो सबसे ज़्यादा उसको प्रॉफिट एटीएम के सेल करने में ही होता है, क्योंकि एटीएम में सबसे ज़्यादा यहाँ पर हवा होता है और सबसे ज़्यादा यहाँ पर थीटा, मतलब क्या होता है, थीटा डी के सबसे ज़्यादा एटीएम का ही होता है। ये आज आपको पता चला कि नहीं चला? चला ना, चलिए, अरे चला बड़े भाई कि नहीं चला, कुछ तो पता चला होगा। तो आपको आज के बाद ये ध्यान रखना है कि एटीएम में सबसे ज़्यादा क्या होता है, हवा होता है, वहाँ पर आपका Intrinsic Value कोई नहीं होता, मतलब आपका यहाँ पर प्राइस का वैल्यू कुछ नहीं होता, ये सिर्फ आपको दिखाया जाता है, इसका आपको पैसा लिया जाता है, इसको आपको रेंट लिया जाता है कि आप जितने टाइम तक यहाँ पर व्यतीत करोगे वो धीरे धीरे वो टाइम आपका यहाँ पर पैसा गलता जाएगा और वो आपको टाइम ख़त्म होता जाएगा। मतलब सिंपल है मेरे दोस्त, सिंपल समझना, ये आपकी जो जीरो जीरो दिख रहा है ना यहाँ पर टोटल ओटीएम में आपका कोई भी Intrinsic Value नहीं होता। आपके ओटीएम में टोटल का टोटल Time Value मतलब आपका हवा होता है, सीधे सीधे हवा होता है। इसलिए आपने कई बार देखा होगा कि जब आप बाहर के ब-, मतलब ओटीएम प्राइस आप बाई करते हैं, भले आपको छोटे प्राइस दिखते हैं, समझ रहे हैं, आप जितना नीचे जाते जाएंगे ना दोस्त, जितना ओटीएम की तरफ जाते जाएंगे वो आपके छोटे प्राइस दिखते जाएंगे, छोटे प्राइस दिखते जाएंगे। ये देखिए छोटे प्राइस, आप लोग क्या करते हो बताओ, मैंने एक चीज़ देखा है, आप लोग क्या करते हो, आप ढूंढते हो कि चलो मैं बीस रुपये वाला प्राइस बाई कर लेता हूँ। आप लोग ढूंढते हो चलो यार मैं यहाँ पर पचास रुपये वाला प्राइस बाई कर लेता हूँ, चलो यार मैं यहाँ पर दस रुपये वाला प्राइस बाई। आप एक बात बताओ, आप क्या यहाँ पर खरीद रहे हो? अरे बड़े भाई क्या खरीद रहे हो? अरे मेरी बहनों आप बताओ, यहाँ पर आप हो सकता है मेरे से बड़ी हो जो भी मेरी वीडियो देख रही हो या छोटी हो, जो भी हैं, आप बताओ आप क्या खरीद रहे हो यहाँ पर? आप यहाँ पर चिप्स खरीद रहे हो या हवा खरीद रहे हो? आप बताओ ना। अगर आप हवा खरीद रहे हो तो हवा की क्या गारंटी है कितनी टाइम आपका फुस हो जाए हवा, बताओ। नहीं गारंटी ना, तो फिर आज के बाद क्या आप हवा खरीदोगे? नहीं खरीदोगे। खास तौर पर ओवरनाइट तो आपको हवा बिल्कुल खरीदना ही नहीं है। ये ज़िंदगी में याद रखना कि ओवरनाइट आपको हवा बिल्कुल नहीं खरीदनी है। और हवा का मतलब एटीएम के नीचे का प्राइस ओवरनाइट आपको बिल्कुल भी नहीं खरीद के जाना है, क्योंकि वो अगर नेक्स्ट दिन खुलेगा, नेक्स्ट दिन अगर वो आपका मार्केट खुलता है तो उसमें आपका थीटा डी के होना ही होना है। और वो कितना थीटा डी के होगा वो मैं बताऊंगा आपको। एक दिन का थीटा डी के कितना होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा, समझ रहे हो? बट आप यहाँ पर सबसे पहले कंसेप्ट आपको समझना ये है कि भाई आप खुद बताओ, आप ओटीएम बाई करके ओवरनाइट बीटीएसटी क्यों जाते हो जब आपको पता है इसमें कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ आपको दिखावटी प्राइस बनाए गए हैं। ऑप्शन के अंदर ये जो प्राइस होते हैं ना सिर्फ आपको दिखावटी बनाए जाते हैं, ठीक है। तो ये प्राइस हमको खरीद करके क्या रिस्क लेना चाहिए? बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। अब अगर मान लीजिए कि मार्केट आपकी यहाँ पर चल रही है, मान लीजिए कि मार्केट आपकी कहाँ पर चल रही है और twenty four thousand one hundred five zero में आपकी मार्केट चल रही है, ठीक है, twenty four thousand one hundred five zero में मार्केट चल रही है। अगर आप ट्वेंटी फोर थाउजेंड का कोई ऑप्शन बाई करते हैं जो कि इन द मनी है, इन द मनी मतलब अंदर का माल है, तो अगर आप ट्वेंटी फोर थाउजेंड का कोई ऑप्शन यहाँ पर बाई करते हैं तो इसमें आपको कैसे पता लगेगा कि भाई इसमें कितनी आपकी, आपका Intrinsic Value, कितना आपका Time value, मतलब कितना आपका चिप्स है, कितना आपका यहाँ पर हवा है। तो आ होगा, आप ये समझिएगा। मान लीजिए कि आप यहाँ पर ट्वेंटी फोर थाउजेंड वाला आप यहाँ पर कॉल बाई करते हैं और आप ओवरनाइट लेकर के जाते हैं, तो इसमें आपको कैसे पता चलेगा कि इस दो सौ तेईस रुपये में, दो सौ तेईस रुपये में आपका यहाँ पर चिप्स कितना है और हवा कितनी है, ठीक है भाई। यहाँ पर भी आपकी हवा है, ध्यान रखना, आपके ऑप्शन के प्राइस में हवा आपकी बहुत दूर तक रहती है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि यहाँ पर आपके चिप्स कितने हैं, हवा कितनी है, ठीक है। तो आप जब यहाँ देखते हैं प्रीवियस, आप देखिए यहाँ पर आपका इसमें भी आपके 93 पॉइंट आपका क्या है, आप बताइए 93 पॉइंट आपका क्या है, आपका 93 पॉइंट आपका यहाँ पर हवा है और 148 पॉइंट आपका यहाँ पर चिप्स है। तो कम से कम आपको ये तो पता चल गया कि यार कम से कम मैं ये वाला प्राइस बाई करूँगा तो मुझे नुकसान तो ज़्यादा नहीं होगा, कम से कम मेरा ये तो बचेगा ही बचेगा, वो एक सौ अड़तालीस रुपये तो बचेगा ही बचेगा, और ये नाइन्टी थ्री रुपये जीरो भी हो जाएगा तब भी कम से कम मेरा यहाँ पर प्रीमियम बच जाएगा। लेकिन अगर आप ओ टी एम बाई करके जाओगे और मार्केट वहीं पर ख़त्म हो गई तो क्या होगा, वो आपके जीरो हो जाएगा, कोई आपका वहाँ पर कुछ नहीं बचेगा। आपको क्या हमेशा बाई करना है, आपको I T M by करके जाना है।
आईटीएम समझ रहे हो? अब देखो आपकी मार्केट सिंपल आप समझना इसका कैलकुलेशन कैसे करते हैं। आपका मार्केट यहाँ पर चौबीस हज़ार एक सौ पचास चल रहा है। अब चौबीस हज़ार पचास में आपका यहाँ पर मान लीजिए कि Intrinsic Value आपकी जीरो है। अब आपका यहाँ पर सीधे आ जाओ ट्वेंटी फोर थाउजेंड, तो चौबीस हज़ार एक सौ पचास में चौबीस हज़ार को माइनस कर दो। सिंपल, बहुत सिंपल तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। जो भी आप प्राइस बाई करो, आप ये देखो मत देखो, इससे आपको कोई मतलब नहीं है। मैं आपको एक सिंपल फंडा बताता हूँ। मार्केट आपकी चल रही कहाँ, चौबीस हज़ार एक सौ पचास में। आप जो भी ऑप्शन बाई करते हो इन द मनी, आप अगर यहाँ पर ट्वेंटी फोर थाउजेंड की कॉल आप यहाँ पर बाई करते हो तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड कॉल में आपको क्या करना है, जो आपका एटीएम चल रहा है twenty four thousand one hundred five zero आपको यहाँ पर माइनस कर देना। तो जब आप इसको माइनस करते हो तो कितना आपका यहाँ पर प्राइस आ रहा है, एक सौ पचास रुपये आपका यहाँ पर प्राइस बच रहा है। और ये जो आपका एक सौ पचास रुपये बच रहा है यही आपका Intrinsic Value होता है। बाकी जो भी प्राइस एक्स्ट्रा दिखाएगा वो, वो आपका वहाँ पर उसके बाद Time value होगा। अरे मेरी बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? दोबारा समझाऊं? देखिए दोबारा समझा रहा हूं, नहीं आया होगा समझ में, मुझे पता है, एक बार में सुनिए। Intrinsic Value मतलब आपका ओरिजिनल जो ऑप्शन का प्राइस कितना है वो निकालने के लिए सिंपल एक फार्मूला है। वो फार्मूला क्या है, जिस भी ऑप्शन का प्राइस आप बाई करना चाहते हैं, जिस भी ऑप्शन का प्राइस आप बाई करना चाहते हैं, सबसे पहले उस आप यहाँ पर देखिए, मान लीजिए कि आप यहाँ पर ट्वेंटी फोर थाउजेंड की आप यहाँ पर कॉल बाई करना चाहते हैं। ओके, आपको कैसे पता चलेगा कि ट्वेंटी फोर थाउजेंड की कॉल में कितना यहाँ पर चिप्स है और कितना आपका हवा है, ये आपको पता करना है। तो कैसे करेंगे? ठीक है, तो आपको कुछ नहीं करना है, जो आपका एटीएम चल रहा है। अब मान लीजिए कि एटीएम अगर आपका यहाँ पर twenty four thousand three hundred चल रहा है, मैं सिंपल बता रहा हूँ, twenty four thousand three hundred चल रहा है आपका एटीएम, एटीएम जो करंट मार्केट चल रहा है। अब आपने क्या किया, ट्वेंटी फोर थाउजेंड की आपको कॉल बाई करना है, ठीक है, चूँकि जो कि इन द मनी है, आपको यहाँ पर ट्वेंटी फोर थाउजेंड आपको यहाँ पर माइनस कर देना, ठीक है। तो कितना बचा यहाँ पर, कितना आया, थ्री हंड्रेड आया, थ्री हंड्रेड आया ना। इसका मतलब आपका हकीकत का जो प्राइस है, जो हकीकत का यहाँ पर चिप्स है ट्वेंटी फोर थाउजेंड का, वो यहाँ पर थ्री हंड्रेड ही होगा, भले उसका प्राइस यहाँ पर चार सौ रुपये चल रहा है। चार सौ रुपये का मतलब ये होगा कि ओरिजिनल आपकी प्राइस यहाँ पर ऑप्शन की तीन सौ रुपये है और सौ रुपये जो आपका बचा हुआ आपका यहाँ पर क्या है, हवा है, जिसको हम Time value बोलते हैं। पता चल गया ना कि Intrinsic Value क्या होती है, Time value क्या होती है। आज के बाद आप ये तो नहीं गलती करेंगे कि नहीं मुझे ओटीएम बाई करके यहाँ पर जल्दबाजी करना है, जब मैं आपको क्या खरीदना चाहिए, हवा खरीदना है या आपको चिप्स खरीदना है, ये आपको पता चल गया ना। देखो इस वीडियो के माध्यम से अगर इतनी बड़ी मैंने वीडियो बना दिया, आपको ये सिर्फ पता चल गया आज के बाद कि नहीं मुझे हवा नहीं खरीदनी, मुझे चिप्स खरीदना है, वो मेरे लिए बहुत अच्छी बात है, ये आपको पता होना चाहिए बस। बाकी जो भी राम कहानी वो मैं दूसरे वीडियो में आपको क्लियर कर दूंगा कि आपका डेल्टा कितना चलता है, कितना आपका प्राइस बढ़ेगा, वो मैं दूसरे वीडियो में कर दूंगा। बट आज का जो मेरा मेन टॉपिक था वो ये था कि आज के बाद आपको हवा नहीं बाई करना चाहिए, आपको अगर खरीदना भी है तो आप वहाँ पर चिप्स बाई करने की कोशिश करो। अगर हवा बाई करोगे तो आप वो हवाबाजी में ही जाएगा, चिप्स बाई करोगे तो कम से कम थोड़ा आपका बचा रहेगा, ठीक है। बस इतना ही है। I hope आपको कुछ ना कुछ समझ में आया होगा। समझ में आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाए, वीडियो को लाइक करें, साथ में कमेंट जरूर करें। Okay, bye bye and good night.